जोहार, मैं कृष्णा गुपता और आप देख रहे हैं न्यूज जारकण जारकण में पहली बार विस्टा डोम कोच सफर होगा सांदार 180 डिग्री घूम सकेगी ट्रेन की कुरसियां न्यू गिरिडी से राची के लिए स्पेशल ट्रेन अब जारकण में भी प्रेचनक ट्रेन में यात्रा करते वे सांदार नजारों का आनन्द ले सकेंगे पहली बार विस्टा डोम कोच आ रहा है जो न्यू गिरिडी राची इंटर सिटी एक्सप्रेस होगा 12 सितंबर को न्यू गिरिडी राची स्पेशल ट्रेन की शुरुवात हो रही है यब बेहत खूबसूरत और यात्रियों के लिए कई नई तरह की सुविधा लाने वाले विस्टा डोम कोच होगी ट्रेन को सुबा दस बजे गिरिडी से हरी जंडी दिखाकर रवाना किया जाना है प्रेयटको को ध्यान में रखकर होगी शुरुवात इस कोच के माध्यम से सरकार प्रेयटको को अकरशित करने और अपने यहां प्रेयटको की संख्या बढ़ाने पर फोकस कर रही है ट्रेन जमुआ, धनवार, महेशपूर, कोडर्मा, हजारी बाग टाउन, बढ़का खाना मेश्रा और टाटी सिल्वे होते हुए राची तक का सफर करेगी इस ट्रेन के निर्मान के पीछे उद्देश है कि विस्टा डोम से यात्री यात्रा करते समय इस सफर का पूरा आनंद ले सके रास्ते में पढ़ने वाले मनोरम प्राकृतिक सौंदर एको महसूस कर सके ट्रेन में कुल 13 कोच होंगे न्यू गिरिडी राची इंटर सिटी एक्सप्रेस ट्रेन दूसरी रेल गाड़ी हजारी बाग टाउन से जुड़ेगी विस्टा डोम कोच में क्या होगा खास ट्रेन के विस्टा डोम कोच में बड़े बड़े गलास की खिड़कियां है छे पर पारदर्शी खिड़कियां लगा दी गई है जो विस्टा डोम कोच में यात्रा करते समय यात्री को साइड के साथ उपर की तरफ के दृष्य भी देखने में मदद करेगी कोच का निर्मान ICF ने किया है इस कोच में 42 से 44 यात्रियों के बैठने की विवस्था की गई है इस ट्रेन की सबसे बड़ी खासियत होगी इसकी सांदार सीट जो 180 डिगरी पर घूम सकेगी सांदार पुश बैक होगी अराम से यात्री किसी भी तरफ का नजारा देखते हुए अपनी मर्जी के हिसाब से कुर्सी किसी तरफ भी घुमा सकेंगे और यात्रा का पूरा आनंद ले सकेंगे